आज आज आपके लिए लेकर आई हूं महाभारत की कुछ एसी कता जिसके बारे में आप जानेंगे इस वीडियो के तरण कहते हैं कि महाभारत में पांडव राजवंच के जो गुरू थे यानि की पांडव उन में से उनके पिता सभी के अलग-अलग कहते हैं कुंति के पुत्र और मादरी के कही जाते हैं क्योंकि कहा जाता है कि पांडू किसी कारण वर्ष पिता बने में ऐसमर्थ थे इसलिए पांडवों के पिता अलग है जब युदिस्टर का जनम हुआ तब पांडू की ववस्ता पिता बने लायक नहीं थी कहते हैं कि कुद्धि को युवा वस्ता में दुर्वशा का आवहन करने पर पुत्र की प्राप्ति होनी थी और इसका फाइदा पांडू ने उठाया उन्होंने आगरे किया कि आप दुर्वशा का आवहन कीजिए ताकि आपको एक पुत्र की प्राप्ती हो सके और मैं पिता बन सकूँ इस प्रकार युदिस्टर का जनम हुआ दूसरा पुत्र था भीम जो की हवा यानि की पवल का आवहन करने पर भीम का जनम हुआ कहते हैं भीम को भी सिक्षा और दिक्षा दूनाचारे से ही ली गए थी वहन गदा चलाने में ज़्यादा अच्छे थे ये तो सभी महाभात में जाते हैं कि भीम ने गदा के दोरा किस तरफ प्रकार युद में अपनी गुमिका निभाई थे प्रकार उन्हें दिक्षा दे कर कुंती को भीम के रूप में एक पुत्र प्राप्थ हुआ अरजून कुंती के तीसरे पुत्र जो की देवराज इंदर के पुत्र माने जाते हैं कहते हैं जब इनका जनम हुआता तब बहुत गायन यानि कि बहुत ज़्यादा खुशिया बनाई गई थी अचुन के जनम पर और इन्हें भी उसी तरह से सिक्षा दिक्षा दी गई और दोणा चारे द्वारा ही मिली कहते हैं सबसे अच्छा सिशय अरजुनी थे दोणा चारे उनकी तारे भी बहुत करते हैं ऐसा कहा जाता है कि सहदेव और नकूल अश्विन के पुत्र थे लेकिन अश्विन को ज़्यादा तरड़ोग नहीं जाते क्या आप जानते हैं कहा जाता है रिंग बेद के अनुसार गंगा टट पर अश्विन रहा करते थे प्रकार नकूल और सहदेव भी उन्हीं के पुत्र है जो खून भिश्व में हैं वही खून उन्में भी है कहते हैं कि नकूल और सहदेव का जनम उसी दोरान हुआ था इसी कारण द्रोपती उन्हें काले रंग के कारण शाम कालेशवरा भी कहा करती थी पांडू को शादू ने एक स्टाप दिया था जिस कारण से वहें कभी भी अगर किसी महिला के साथ योन संब्द इस्थापित करते तो उनकी मित्यू उसी वक्त हो जाती क्योंकि उन्हें किसी सादू और योन संब्द इस्थापित करते हुए उन्हें मार दिया था इसी कारण उस सादू ने उन्हें शाप दिया कि यदि आप किसी के साथ अपनी पत्नी के सारे किसी और महिला के सात्यों सम्मद इस्ताफित करेंगे तब ही उनकी मित्ती हो जाएगी इस कारण बस उन्होंने कभी भी अपनी पत्नी के सात्यों सम्मद इस्ताफित ही नहीं किया पांडू चुवा खेलते थे, जुवा में वह पांडू अपना सब को सत्ता तक हो चुके थे और उन्हें ने अपने चुवे के लिए अपनी पत्नी को भी दाव पे लगा दिया और दाव में वह अपनी पत्नी को भी हार गए तब उन्हें निशकासन, वो सासं से निशकासन कर दिया और उन्हेंनें कहा कि यदि आप कहीं भी देख लिए जाओगे तो आप 13 पर्ष के लिए फिर से निशकासन कर दिए जाओगे तो वह इतनी दूर एक ताकि उन्हें कोई देख न सके ये थे वे कारण जो पाचो पंड़ों के पिता अलग-अलग थे मेरी वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले